Embrace the power of knowledge at संस्कृती युनिवर्सिटी, ranked first in most in most promising university in engineering and management in India, visit www.sanskriti. गुजरात में चान्दीपुरा वाइरस से एक और बच्चे की मौत हो गई. उत्तर गुजरात के साबरकांथा और अर्वली जिले में स्वास्थ्य विभाग की टीमें एक दर्जन गावों में सर्वे कर चुकी है. स्वास्थ्य मंत्री रिशीकेश पटेल ने एक विडियो शेयर की अपील की है कि वर्शा रितु में यहाँ वाइरस हैलता है तथा इससे घबराने की जरूरत नहीं है. राज्य में अब तक इससे ग्रस बारा मामले सामने आ चुके हैं. राज्य का स्वास्थ्य विभाग चांदीपुरा वाइरस को लेकर पूरी तरह अलर्ट है. बीते सप्ता इस वाइरस ने चार बच्चों की जान ले ली थी. हिम्मत नगर सिविल अस्पताल में भरती एक और बच्चे की रविवार शाम को इससे मौत हो गई. एहमदाबाद के बाल रोग विशेशग्य डौराकेश शर्मा बताते हैं कि मानसून में सर्दी, खांसी, पेट दर्द, डाइरिया, उल्टी की शिकायत होने पर उपचार के साथ PCR पोलिमरेज चेन रियेक्शन टेस्ट कराएं. गंदगी पशों के मल मूत्र और पानी जमा होने के कारण यह रोग फैलने का डर होता है. हिमत नगर सिविल अस्पताल के निवासी स्वास्थ्य अधिकारी दौग विपुल जानी ने बताया कि अस्पताल में अब तक संदिग्ध चांदीपूरा वाइरस के आठ मामले सामने आए हैं. इन में से पांच की मौत हो चुकी है जबकि तीन का उपचार चल रहा है. मुरत्कों में एक राजस्थान की खेरवाडा तहसील का बालक शामिल है जबकि साबरकांथा वा अर्वल्ली के दो-दो बच्चे हैं. गुजराथ सरकार में स्वास्थ्य मंत्री रशिकेश पतेल ने कहा कि चांदीपूरा वाइरस जनित रोग नया नहीं है. इससे घबराएं नहीं साबधानी बढ़ते हैं. सामान्यत्या वर्शा रितु में सेंट फ्लाइ मक्खी के काटने से यहां रोग फैलता है. 9 माह से 14 वर्श के बच्चों में यहां पाया जाता है. राज्च में अब तक इसके 12 मामले सामने आए हैं. बच्चों में बुखार, उल्टी दस्त, सिरदर्द और नसों में खिचाव आना इसके लक्षन होते हैं. चान्दीपुरा वाइरस बीमारी की शुरुआत अकसर तेज बुखार के साथ होती है. दस्त और उल्टी जैसे लक्षनों का अनुभव होता है. ऐसी में इस बारे मे अगर जागरुकता कम हो, तो यहां मौत का कारण बन सकती है.